22 जुन को गोंदिया जिले के नदी से बड़ी मात्रा में रेत का अवैद उत्खनन कर परिवहन किया जा रहा था प्रश्नास्तिक वैवस्था की लापरवाही से महलगाव में अवैद रेत लेकर जा रहे हैं ट्रक ने ट्रैक्टर को जोरदार टकर मारी इस साथ से में दो यूकों की मौत हो गई है और तीन गंभी रूप से खायल हो गई है इस गटना से स्थानिय लोगों में आकरोश का वातावरण निर्मान हो गया है गोंदिया जिले के नदी से बड़ी मात्रा में रेत का अवैद उत्कनन कर परिवहन किया जा रहा है हलाकि इसे नियंतरीत करना और रोकना संबंदित अधिकारियों की नयतिक जिम्मेदारी है लेकिन अधिकारी रेत माफिया के साथ वित्तिय हीच संबंद बनाये है प्रशासनिक व्यवस्ता की लापरवाई से महलगाव में हुए आजसे में दो मासुम योगों की मोथ हो गई और तीन अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए अगर प्रशासन समय रहते इस पर लगाम लगाता तो यह घटना नहीं होती इस घटना से जनता में आकरोश निर्मान हुआ और प्रदर्शन कारियों के खिलाप अनुची तारूप लगाय गए मांग है कि पुलिस प्रशासन निर्दोशों को रिया करे सुनिल मिंडे ने आज 22 जून को सरकारी विशरम ग्रूह में समवाद्धाता सम्मेलन को संबोधित किया मिंडे ने कहा कि वहा आज मालगाव हाथसे में मारे गए आगाशे के परिवार से मिलने गए इस समय उन्होंने सरकार से आवशक मदद और व्यक्तिगत मदद की मांग की इसके बाद उन्होंने महालगाव बोंडरानी अरजुने में रेद घाटों का दौरा किया इस बार उन्होंने नदी में अवईद रेद उतकनन होते देखा घाटों पर कई अनियम इत्ताव का अनुबव किया उन्होंने कहा कि जहाँ जरूरत थी वहाँ CCTV वे कैमरे नहीं लगे थे गिब्ड बुक्स नहीं थे और सीमा से ज़ादा रिद जमा की गई ऐसा मेंडे इन्होंने बताया अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहाँ पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट साथ ही यहाँ campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities Flywheel Aviation Academy, gives you a degree or diploma with a job Flywheel Aviation Academy, 365 Gali Nagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank Nagpur